हेलो दोस्तों, welcome to our YouTube channel math with Manoj, जहां पर मैं आप लोगों को कॉम्पिटिटिव exams के लिए मैथ की प्रिपरेशन करवाता हूं। जैसा कि हम सभी को पता है, SSC CGL 2021 के एग्जामिनेशन के लिए सिर्फ अब हमारे पास 15 दिन बाकी है और किसी भी एग्जामिनेशन के लिए लास्ट के 15 दिन बहुत ज़्यादा मायने रखते हैं भाई। ये 15 दिन आपकी पीछे की की गई तैयारी को ऑप्टिमाइज भी कर सकते हैं और यदि आप लोगों ने गलत स्ट्रेटजी से पढ़ते रहे तो आपके पीछे की पूरी की गई मेहनत पर पानी भी फेर सकते हैं। तो इन 15 दिनों में हमें क्या पढ़ना चाहिए और कैसे पढ़ना चाहिए, इस बारे में आज हम बात करेंगे। तो जो भी नए बच्चे चैनल पर आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी किया करें। कोई भी एग्जाम देने से पहले आप लोगों को मॉक टेस्ट लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है और उम्मीद है आप पहले से मॉक टेस्ट लगा भी रहे होगे। मॉक टेस्ट कैसे अटेम्प्ट करना है या एग्जाम को कैसे अटेम्प्ट करना है, उसकी स्ट्रेटजी के बारे में हम पहले बात कर चुके हैं। मैं उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा कि किस सेक्शन को पहले करना है और किस सेक्शन को बाद में करना है। ये सारी बातें मैंने उसके अंदर आपको अच्छे से समझाई है। लास्ट के 15 दिन बाकी हैं तो आप लोगों को डेली कम से कम एक मॉक टेस्ट जरूर लगाना है भाई, और मैक्सिमम दो। अब मैं आप लोगों को 5 मॉक टेस्ट लगाने का बोल दूं एक दिन में, लेकिन वो इम्पॉसिबल है। और सिर्फ मॉक टेस्ट लगाकर छोड़ देना मॉक टेस्ट कंप्लीट बात नहीं होती भाई, क्योंकि यदि आपने कोई मॉक टेस्ट लगाया है तो उम्मीद की जाती है कि आप उस मॉक टेस्ट से अपनी गलतियों को समझें, यानी कि उसको एनालाइज करें और देखें कहां पर आपकी गलती है और को-, कौन सा पोर्शन आपका स्ट्रॉन्ग है। अब लास्ट के 15 दिन में आपको किसी भी सीरीज का खुद से बनाया गया मॉक टेस्ट नहीं लगाना है भाई। उसके दो नुकसान है, मैं बता देता हूं आप लोगों को। पहला नुकसान तो ये है, किसी भी सीरीज की बात कर लो भाई, जो वो खुद से मॉक टेस्ट बना के देते हैं वो क्या करते हैं, जो क्वेश्चन ऑफ लेवल है वो थोड़ा सा मुश्किल रखते हैं, हार्ड रखते हैं एज कंपेयर टू एग्जाम। उनकी ये बात ठीक भी है, आप हार्ड ट्राई करेंगे तो सिंपल वाला तो आप नॉर्मल से कर लेंगे, लेकिन लास्ट के दिनों में इसे अटेम्प्ट करना आप लोगों की बेवकूफ़ी ही होगी। इससे दो गलतियां होगी आप लोगों की। एक तो ये इरिलेवेंट है कि ये एग्जाम में नहीं आने, जो बहुत ज़्यादा हार्ड वाले क्वेश्चन है। दूसरी बात, बहुत ज़्यादा कम टाइम बचा है आप लोगों के पास, अब नए क्वेश्चन सीखने की जरूरत नहीं है आप लोगों को, ठीक है। दूसरा नुकसान क्या है भाई, जब आप हार्ड मॉक टेस्ट लगाते हैं तो आपके 200 में से उसमें नंबर बनते होंगे लगभग मैक्सिमम 130, 40, ठीक है, इतना तो बनता होगा, जो बहुत अच्छी बात है अगर नॉर्मल वाले मॉक टेस्ट में आपके इतने स्कोर बनता है। लेकिन क्या होता है कि हार्ड वाले में आप लोगों का जो स्कोर है वो कम बनेगा, और कम बनेगा तो आपका जो कॉन्फिडेंस ऑफ लेवल है वो भी कम होगा कि मेरा तो स्कोर बहुत ज़्यादा कम बना है, मेरा क्या होगा, आपको टेंशन बढ़ेगी, बर्डन बढ़ेगा। तो आप लोगों को लास्ट के दिनों में ये मॉक टेस्ट नहीं लगाने हैं जो भी कोई सीरीज आपको उपलब्ध करवाती है नॉर्मली। अब लगाना क्या है फिर, लास्ट के पंद्रह दिन आप लोगों के पास बाकी है अभी। मिनिमम आपको एक मॉक टेस्ट लगाना है cgl 2021 के लिए। और अच्छी बात है कि अगर आप दो मॉक टेस्ट लगा सकते हो तो। मॉक टेस्ट लगाने का मतलब है कि आपको मॉक अटेम्प्ट भी करना है और उसका एनालिसिस भी देखना है कि कहाँ पर आपकी क्या गलतियाँ रही और उनको सुधारना है। लास्ट के पंद्रह दिन में मेरी जो प्रेफरेंस रहती है भाई, वो रहते है कि आप प्रीवियस ईयर पर ज़्यादा ध्यान दें, ठीक है। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर ले लें भाई, मॉक टेस्ट की सीरीज आपको वो भी उपलब्ध करवा देगी भाई, जो पीछे 2020 में, 2019 में, 18 में जो भी एग्जाम हुए हैं वे सभी एज it is आपको मिल जाएंगे अटेम्प्ट करने के लिए। तो आप लोग उन पर ध्यान दें भाई, जो कोई भी साइट है वो अपने आप से उपलब्ध करवा रही है बनाकर, उसको बिल्कुल ना देखें। अब एग्जाम के अंदर आप लोगों के चार पार्ट आएंगे, रीजनिंग, जीएस, मैथ और इंग्लिश, ठीक है। अब किस सब्जेक्ट को आपको ज्यादा टाइम देना है और किसको कम, देखो भाई एक बात दिमाग में बिठा के लेके चलना भाई कि जीएस में आप कभी भी 50 में से 50 स्कोर कभी कर ही नहीं सकते, चाहे कोई टीचर भी बैठ जाए इतना स्कोर नहीं कर पाएगा। तो कुछ बच्चे मैंने देखे हैं वो क्या करते हैं कि चार चार पांच पांच घंटे बस जीएस पढ़ते रहते हैं। जीएस से भाई आपका और कोई एग्जाम का मुझे पता नहीं, एसएससी का कोई भी एग्जाम है वो जीएस के बेस पे नहीं निकाला जा सकता। उसके लिए आपकी मैथ और इंग्लिश अच्छी होनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब ये जो दो टॉपिक हैं भाई, मैथ और रीजनिंग, ये बहुत ही बेनिफिशियल है आप लोगों के लिए। अगर आप इन्हें तैयार करते हैं, आप ज़्यादा टाइम, बहुत ज़्यादा टाइम इसको भी मत देना भाई, तीन से चार घंटे मैथ को दीजिए, क्योंकि जिसका मैथ स्ट्रॉन्ग है उसकी रीजनिंग अपने आप से स्ट्रॉन्ग हो जाएगी। और यही दोनों पार्ट है जिसमें आप पचास में से पचास बहुत आराम से लेके आ सकते हैं। तो आप लोगों को इनको टाइम देने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। मैथ में किसी भी बच्चे को कोई दिक्कत है तो आप इस चैनल से हेल्प ले सकते हैं, अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस चैनल पर डाली गई सभी वीडियो को देख लें। उसमें आप, मैंने आप लोगों को प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन के साथ साथ बेसिक कंसेप्ट को भी बहुत अच्छे से समझाया और बताया है कि क्या Best approach है exam में किसी क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए, तो आप इससे हेल्प ले सकते हैं। ये दोनों आप बहुत अच्छे से तैयार करें भाई, मैथ और रीजनिंग। अगर इनमें आप 50-50 स्कोर कर लेते हैं तो 50% तो यहीं से आप लोगों का बन गया, 50 नहीं तो ये लगा के चलो भाई एवरेज, यानी कि आपको इन दोनों में मिलाकर लगभग पचानवे नंबर स्कोर करना है। और ये बहुत मुश्किल बात नहीं है भाई। रीजनिंग के लिए कोई ज़्यादा प्रैक्टिस की आप लोगों को जरूरत नहीं है, जब आप मॉक लगाएंगे तो उसी में रीजनिंग की आप लोगों की प्रैक्टिस हो जाएगी, उससे कोई दिक्कत नहीं है। अब जब प्रीवियस ईयर के लगा रहे हो तो उसमें एक बात ध्यान रखना, जीएस में अगर आपके कम भी बनते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि वो जीएस क्या है, उसमें जो करंट अफेयर आए हैं वो पुराने हैं। अब की जीएस के लिए आपको क्या करना है, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है वो तो ठीक है, उसके साथ साथ करंट अफेयर जरूर तैयार कर लेना भाई। करंट अफेयर के साथ साथ प्रेजेंट में कौन क्या है, जैसे जो अपनी महारत्न कंपनियां हैं उनके सीईओ कौन है, प्रेजेंट में किस डिपार्टमेंट किसके पास है, कौन कौन सा मंत्री है, ठीक है। नियुक्तियां होगी प्रेजेंट में, करंट अफेयर हो गए, ठीक है। और थोड़ा सा जो ये यूक्रेन और रशिया वाला विवाद चल रहा है, इससे भी क्वेश्चन आने की उम्मीद है, तो उसके बारे में थोड़ा जरूर पढ़ लेना। उसके बाद इंग्लिश, अब इंग्लिश में बच्चे क्या करते हैं कि टॉपिक वाइज प्रैक्टिस करते रहते हैं। जैसे नाउन उठा लिया तो नाउन के एरर के लिए वो सिर्फ नाउन पर ध्यान देकर प्रैक्टिस करते रहते हैं। ये तरीका बिल्कुल गलत है अभी लास्ट के दिनों में। अगर आपको इंग्लिश की तैयारी करनी है तो आप प्रीवियस ईयर एग्जाम से ही करें, और जब आप मॉक लगाएंगे तो उससे बेस्ट कोई तरीका नहीं है करने का। तो अलग से इंग्लिश के किसी एक पर्टिकुलर चैप्टर को आप पढ़ जरूर सकते हैं, रिवाइज जरूर कर सकते हैं, लेकिन उसकी प्रैक्टिस सेट सिर्फ उस चैप्टर का प्रैक्टिस सेट लगाएं ये ठीक नहीं है, क्योंकि एग्जाम में जो इंग्लिश से क्वेश्चन आएंगे आपके एरर डिटेक्टिंग के या फिर फिल इन द ब्लैंक्स जैसा भी जो भी क्वेश्चन आएगा वो क्या आएगा, मिक्स आएगा। वहां पर आपको कोई नहीं बताएगा कि ये क्वेश्चन एडजेक्टिव से है, एडजेक्टिव से रिलेटेड एरर निकाल लो इसका, ठीक है। तो मिक्स प्रैक्टिस करें जो मॉक टेस्ट में आप लोगों की बहुत अच्छे से होगी। अगर आप लोग इस स्ट्रेटजी को फॉलो करते हैं भाई तो मेरे से लिखवा के ले लीजिए। अगर यदि आप लोग के अब एग्जाम में 130 या फिर 135 नंबर बनते हैं और आप ये स्ट्रेटजी 15 दिन के लिए फॉलो कर लेते हैं भाई, ठीक है, लास्ट के 15 दिन ही बात की है, इसके लिए फॉलो कर लेते हैं, तो मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं आप 160 प्लस स्कोर आराम से कर देंगे भाई। और ये मैंने सिर्फ नॉर्मल बच्चों के लिए बोला है, कुछ बच्चे काफ़ी इंटेलिजेंट है, काफ़ी अच्छी तैयारी उन्होंने पहले से ही कर रखी है, तो उनका स्कोर 180, 190 प्लस भी जा सकता है। तो आप लोग इस स्ट्रेटजी को फॉलो करें, और कोई डाउट हो तो आप मेरे से कमेंट में पूछ सकते हैं। जो भी नए बच्चे आए वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और जिसको मैथ की प्रिपरेशन में कोई दिक्कत है तो वो इस चैनल से हेल्प ले सकता है। मैंने मैथ का सिलेबस इस पर डाल रखा है जो आपको काफ़ी हेल्प करेगा। तो आप सभी को एग्जाम के लिए ऑल द बेस्ट, प्रिपरेशन करते रहें। और बहुत ही ज़रूरी बात है कि आप भाई प्रीवियस ईयर के एग्जाम पर ज़रूर ध्यान दें। ये आप लोगों से रिक्वेस्ट लगा लो या एडवाइस लगा लो, क्योंकि यही है जो आपके नंबर को इम्प्रूव करेगा। तो आज के लिए इतना ही, जय हिंद।